YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
गोहाना के रहने वाले मशहूर समाज सेवी सतीश राज देशवाल ने अपने गांव वासियों, जिला वासियों, आम जनता के साथ साथ अपने समर्थकों के कहने पर आखिरकार 12 साल से ज्यादा समय के बाद समाज सेवा से वो नेता बनने जा रहे हैं, यानी कि राजनीति में आने का ऐलान उन्होंने कर दिया है। आपको ये भी बता दें कि सतीश राज देशवाल लगातार समाज सेवा में लगे रहते हैं और अपने पचासवें जन्मदिन पर अपना बिजनेस छोड़कर फुल टाइम लोगों की सेवा करने का उन्होंने मन बनाया, जिसके बाद Khabrain Abhi Tak से उन्होंने खास बातचीत की। क्या कुछ उनका कहना था, आइए सुनते हैं।
इस समय मौजूद है सतीश राज देशवाल जी। अब जो है यहाँ पर समाजसेवी से नेता की ओर आगे बढ़ चुके हैं। देशवाल जी उनसे जानने की कोशिश यही करेंगे कि आखिरकार उनका विजन आगे क्या है उनके गांव को लेकर भी, और अगर वह लोकसभा के चुनाव लड़ते हैं या विधानसभा में जाते हैं तो उनके क्या-क्या मुद्दे रहेंगे। एक सवाल आपसे सीधा होगा, मैं एक समाजसेवी से बात कर रहा हूं या फिर एक नेता से?
समाज सेवी से।
क्या लगता है कि समाज सेवा के बाद सत्ता की ओर आगे बढ़ने के लिए कोशिश आपने की है, इसमें कामयाब हो पाएंगे? क्या-क्या चुनौतियां आपके सामने होंगी?
पता नहीं, हम पूरी ताकत लगा देंगे अपने आप को कामयाब करने के लिए।
देशवाल जी, एक सवाल ये भी उठ रहा होगा सभी के मन में, बच्चे भी यहाँ पर बैठे हैं, युवा भी बैठे हैं, बुजुर्ग बैठे हैं, महिलाएं बैठे हैं, क्योंकि उनके मुद्दों को लेकर आप आने वाले समय में चुनाव में उतर सकते हैं। आपने जैसे कि ऐलान किया, आपको क्या लगता है कि देश में हमें किस चीज से आजादी चाहिए? आप सभी के सामने बता सकते हैं।
सबसे बड़ा मुद्दा है हमें समान शिक्षा चाहिए, चाहे बच्चा गरीब घर में पैदा हो, चाहे झोपड़ी में पैदा हो, चाहे महल में पैदा हो, सबको एक अधिकार होना चाहिए, एक जैसी शिक्षा मिलनी चाहिए।
लेकिन राजनीति का रास्ता ही क्यों चुना आपने? सबसे बड़ा सवाल यही होगा।
बहुत सारे स्कूलों में गया, ढाई तीन हजार स्कूलों में कुछ ठीक नहीं है। बारह साल से लगा हुआ हूं, कोई सोचता ही नहीं है, इसलिए सोचा।
लेकिन आप अकेले इस काम को कर पाएंगे?
मैं अकेला नहीं हूं, देखो कितने सारे लोग हैं। मैं अकेला नहीं, मेरी टीम है, मेरी शक्ति है, मेरा हृदय है, मेरा दिल है, मेरी जान है, मेरी हिम्मत है, मेरा हौसला है, मेरी बुलंदी है, मेरा गांव है, मेरा चौगामा है, मेरा क्षेत्र है, मेरे सारे लोग हैं, सब ने मेरे को हौसला दिया, तब मैंने ये निर्णय लिया।
लेकिन अब ये भी जानना चाहेंगे हम, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे जरूर, यहाँ तो लोग जानते ही होंगे, प्रेरणा आपको कहाँ से मिली कि आपको समाज सेवा करनी चाहिए, लोगों की मदद करनी चाहिए?
मैं दो हज़ार चार में इस गांव में आया था। मैंने अपने स्कूल की पोजीशन देखी, उसके हालात देखे, मुझे अच्छा नहीं लगा और मैंने सोचा कि मेरे को इन युवा साथियों के साथ अपने बच्चों के लिए काम करना चाहिए और मैं उसी टाइम से लग गए हम लोग। बने।
यानी सबसे बड़ा मुद्दा आपका शिक्षा का ही होगा। यहाँ पर बच्चे भी मौजूद हैं, वो भी ये चाहते हैं कि प्राइवेट स्कूल की तरह सरकारी स्कूल में जो सुविधाएं हैं वो मिल पाए।
मैं ऐसा नहीं कहता, मैं ये कहता हूँ सरकारी स्कूल सरकार से नहीं चल रहे तो बंद कर दो, उन बच्चों को प्राइवेट में भेज दो।
नहीं चल रहे तो क्या दिक्कत है? बंद करो। क्यों ये सब बे, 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 बेड़ा उठा रखा है? कहां से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब के सपने पूरे होंगे? कब तक पूरे होंगे? कितने साल हो गए? बहत्तर साल हो गए। हमसे पीछे आजाद होने वाले हमसे बहुत आगे निकल गए।
देशवाल खाप का समर्थन तो आपने जुटा लिया, बाकी खापों का भी समर्थन जुटा पाएंगे क्या? उनको कैसे मनाएंगे और क्या उनको बातें करेंगे, मुद्दे लेकर उनके बीच जाएंगे?
देखिए, मैं मैं कोई जात पात में विश्वास नहीं करता। मैं अपने आप को भारतीय मानता हूं। मेरी तो एक ही बात है।
राजनीति में किसको आइडियल मानते हैं आप?
मैं राजनीति में आइडियल मानता हूं सरदार वल्लभ भाई पटेल को। उस व्यक्ति ने हमारे देश को एक करने के लिए अपनी एडी चोटी का जोर लगा दिया, अपने देश को मिलाने के लिए, अपने देश को बड़ा करने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया देशवाल साहब, हमने आपसे बातचीत की, आपने सवालों के जवाब भी दिए हैं। तो ये थे सतीश राज देशवाल, जिन्होंने तीखे सवालों के भी जवाब दिए हैं, राजनीति में आ चुके हैं। लेकिन देखना होगा आने वाले समय में जब ये चुनावी मैदान में उतरते हैं किस तरह का समर्थन जनता को इन्हें मिल पाता है। लेकिन एक बात जरूर है, एकता में विश्वास रखते हैं, जाति पाति में कतई विश्वास नहीं रखते हैं, सबको लेकर चलने वाले इंसान ये कहलाते हैं। और आज ऐसा देखने को भी मिला है जब इनको समर्थन यहाँ पर सभी वर्गों का मिला है, संत समाज भी यहाँ पर था और अन्य वर्ग के लोग भी। कैमरामैन वैभव के साथ कमल कौशिक, Khabrain Abhi Tak.